हेलो दोस्तों, आ गए आप सभी लोगों के लिए एक नई वीडियो लेके जिसमें हम सीखने वाले हैं multiple और factors का CONCEPT। तो अगर आपको इसके बारे में नॉलेज है तो कृपा करके सभी के सभी, सभी कहाँ है जी, दो ही तो है कॉलम, दो कॉलम्स को आपको मैच करना है और वीडियो के लास्ट में जाके जहाँ पे भी आप देख लेना कि कहाँ पे ये इसका सॉल्यूशन आपको कंप्लीटली देखने को मिल रहा है, उधर जाके देख लेना क्या मैंने सही मैच किया। सही मैच किया तो बहुत अच्छी बात है, और अगर आपका कहीं ना कहीं एक भी गलत हो जाता है ना तो वीडियो को पूरा देखना, आपको समझ में आ जाएगा कि मैंने गलती कहाँ करी है। क्योंकि multiple ऑफ factors जो है ना ये आपके MATHS के ना एक कहे, कहे जाए ना फाउंडेशन है, ठीक है। बिना फाउंडेशन के आप इमारत खड़ी नहीं कर सकते, तो इसलिए क्या करना पड़ेगा, फाउंडेशन मजबूत करना पड़ेगा। उसके लिए यही, यही वीडियो है, ठीक है, ये वीडियो है। तो अभी हम शुरू करते हैं हमारा क्वेश्चन को सॉल्व करना, ठीक है। इधर आपको कुछ नंबर्स दे रखे हैं और इधर इनको मैच करने के लिए सोडा पानी दे रखा है, ठीक है जी। आपको क्या करना है भाई, 35 को देखने के बहुत सारे नजरिए है कि आप इसको एक गुना पैंतीस लिख सकते हैं, ठीक है, और भाई चाहे तो पाँच गुना सात लिख सकते हैं, है ना। तो भाई लिखने के अलग-अलग तरीके हैं, लेकिन एक्चुअल में हमें क्या कैसे पता चलेगा, हमें यूज क्या करना है, वो आपको कॉलम 2 से दिखने वाला है, कॉलम 2 से, ठीक है। कॉलम 2 से दिखने वाला है तो आपको क्या करना है, इनको पकड़ो, इनको देखो, ठीक है, इनको भूल जाओ, इनको अभी के लिए भूल जाओ, इनको देखो, इनका सोल्यूशन जरूरी है, पहले इनको अपने माइंड में क्रिस्टल क्लियर कर लो, ठीक है। अच्छा, यहाँ बोला गया है आपको, यहाँ बोला गया है multiple of eight, multiple of eight. अच्छा, multiple ऑफ 8, अब ये multiple ऑफ 8 लिखने के लिए आपको ये पता होना चाहिए कि multiple होता क्या है, ठीक है। वैसे तो मैंने इसके लिए एक डिटेल वीडियो बना दी है, जाके देख लेना, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, ठीक है। बाकी भाई इस, इस वीडियो के लिए भी मैं एक बार बता देती हूँ कि multiple का मतलब होता है कि टेबल लिख दो, क्या करो, टेबल लिख दो उस नंबर का, जिस भी, जिस भी नंबर के लिए multiple पूछा गया उसका टेबल लिख दो। किसका नंबर, किसका multiple पूछा गया, 8 का, 8 का टेबल लिख दो भाई, 8 16 32, नहीं नहीं 24 भी आता है भाई, देखो तुम भी फ्लो में चल रहे हो है ना, गलत बात है, ऐसे नहीं होता है। 32 40 ऐसे ऐसे सोन, ठीक है। 8 का टेबल, multiple बोले तो टेबल, multiple बोले तो टेबल, उस नंबर का टेबल, ठीक है। हाँ जी, तो 8 के multiple के बारे में बात की गई है, 8 के multiple के बारे में। इधर अब देखो, इधर आ जाओ, इधर क्या आपको ये जो आपके multiples आ गए हैं इनमें से कोई नंबर आपको इधर कॉलम 1 में दिख रहा है, जल्दी से बोलो। हाँ जी दिख रहा है, 16 दिख रहा है मेरे को, 16 दिख गया, बस हो गया, मैच हो गया। तो ये हो गया मेरा, तो कितना आसान था, था ना आसान। आपको जस्ट ये पता करना था कि multiple होता क्या है, multiple पता चला और आपने सॉल्यूशन कर दिया। इसी तरीके से multiple ऑफ 7, क्या मेरे को लिखने की जरूरत है कि 7 14 और भाई 21 28 इस तरीके से लिखने की जरूरत है? नहीं, 7 का टेबल, भाई 7 के टेबल में क्या क्या आता है तो आपको बिल्कुल एकदम दिमाग में आ जाना कि 7 गुना 5, 7 गुने में 5 35 होता है, तो ये इधर जाके मैच हो गया, ये इधर जाके मैच हो गया, ठीक है, हो गया, बिल्कुल हो गया, ठीक है। Multiple ऑफ 70, multiple ऑफ 70 के लिए, multiple ऑफ 70 भाई 70, 140, ठीक है, 210, और फिर ये देखिए और आगे अगर मैं जाना चाहूँ तो कितना आ जाएगा मेरा, अ, दो सौ अस्सी, दो सौ अस्सी, तीन सौ पचास, ठीक है, और चार सौ बीस, इस तरीके से चलता जाएगा, ठीक है। अब इधर देखो, क्या कहीं पे आपको इस साइड में ऐसा नंबर दिख रहा है जो कि आ, हमारा सत्तर का multiple हो, मतलब कि सत्तर के टेबल में भाई पैंतीस कभी नहीं, कभी नहीं आ पाएगा, पंद्रह कभी नहीं आ पाएगा, ना ही सोलह, ना ही बीस और ना ही पच्चीस। क्यों नहीं आ पाएगा? क्योंकि भाई सत्तर की टेबल में, सत्तर की टेबल में सत्तर से बड़े नंबर ही तो आएंगे, छोटे तो नहीं आ सकते, छोटे तो नहीं आ सकते। भाई दो की टेबल में दो से बड़े नंबर आएंगे, कभी भी देख लो भाई, दो, चार, छः, आठ, दस, इस तरीके से। दस का टेबल अगर मैं लूँ, दस, बीस, तीस, चालीस, क्या कभी दस के टेबल में पाँच आएगा? नहीं आएगा भाई, दस से छोटे नंबर्स जो है ना वो उसके टेबल में कभी नहीं आ पाएंगे, ठीक है। उसी तरीके से अगर मुझसे सत्तर का multiple पूछा गया है तो क्या सत्तर से छोटे नंबर आ पाएंगे? नहीं आ पाएंगे। तो इसका कोई मैच है ही नहीं, इसका कोई मैच है ही नहीं, इसको भूल जाओ, ठीक है। इसलिए ध्यान से देखो, इधर पाँच ही है, इधर पाँच ही है और इधर छः है, ठीक है। टोटल मिलाकर इधर छः है, एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा लिया मैंने, ठीक है, ठीक है जी। आगे बढ़ो, factor of thirty, factor of thirty, factor of thirty. अब factor पता होना चाहिए भाई, factor क्या होता है। अभी फटाफट से एकदम झट से करेंगे। factor क्या होता है? factor का मतलब होता है कि वो नंबर किस किसकी टेबल में आता है, टेबल में आता है कि भाई जिस भी factor, भाई कोई भी नंबर है उसके factors पूछ ले जाए तो ये देख लो कि भाई वो नंबर किस किस की टेबल में आता है, जिसके factors के बारे में पूछा जाए ये देख लो कि वो किस किस के टेबल में आता है, ठीक है। मुझसे क्या बोला गया है, factor ऑफ थर्टी। अब ये देख लो कि थर्टी किस किस के टेबल में आता है। भाई मेरा जो ये थर्टी है ना किस किस के टेबल में आता है, भाई सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि वन जो है ना, वन की टेबल में सारी दुनिया जहान के नंबर आते हैं, सारी दुनिया जहान के नंबर में आते हैं। वन मेरा यूनिवर्सल factor है कि वन मेरा यूनिवर्सल factor है। अगर मुझसे one zero zero one three ऐसा कोई नंबर पूछ लिया जाए, इस इसका factor पूछ लिया जाए ना, तो सबसे पहले आपको वन लिखना है। क्या लिखना है? वन लिखना है कि किसी का भी factor पूछ लिया जाए, वन तो वहां पे बिन बुलाया मेहमान है, वो आएगा ही आएगा, ठीक है। दो की टेबल में थर्टी आता है, बिल्कुल आता है। तीन की में आता है, बिल्कुल आता है। चार की में नहीं, पाँच की में नहीं, कैसे नहीं आता? पाँच की में आता है भाई, तो पाँच गुना में छः, छः की टेबल में आता है, सात आठ नौ दस, दस की में आता है। फिर सीधा आता है पंद्रह की टेबल में, फिर आता है अपनी खुद की टेबल में, उसके अलावा नहीं है, ठीक है। तो ये हो गए मेरे तीस के factors, तीस के factor एक दो तीन पाँच छः दस पंद्रह और साथ में तीस, ठीक है। अब देख लो यहाँ पे कोई आपको पंद्रह दिख रहा है, बीस और पच्चीस तो है ही नहीं, तो ये मेरा मैच हो गया, ठीक है। तो ये आ गया मेरा, इसके साथ मैच हो गया। क्लियर है? हाँ जी बच्चों जल्दी से बोलो, क्लियर है? गंदा सा कर दिया इसको, एक बार थोड़ा साफ करते हैं, है ना, साफ सुथरा काम करना चाहिए।
Give me just some seconds, ठीक है। फिर आपको पढ़ने में भी मजा आएगा भाई, साफ सुथरा काम ना ऐसे मन लग जाता है देख के, ठीक है। वैसे तो मैथ साफ सुथरे के नाम पे नहीं होता है, है ना। ये मेरा इसके साथ नहीं, बिल्कुल नहीं। multiple ऑफ सत्तर, ओ सॉरी, multiple ऑफ सत्तर, सत्तर का तो कोई multiple इस साइड में कॉलम वन में है ही नहीं। तो पैंतीस मेरा था multiple ऑफ सात, ठीक है। पंद्रह मेरा था factor ऑफ थर्टी, ये हमने अभी अभी मैच किया। सोलह मेरा था multiple ऑफ एट, ठीक है जी। बीस के बारे में ये हमें नहीं देखना, हमें ये साइड देखनी है, ठीक है। अच्छा, हमने पहले चार कर चुके, अगला देखेंगे, दैट इज ये factor ऑफ फिफ्टी। फिफ्टी के factor फटाफट लिख दो, फिफ्टी के factor, फिफ्टी के factor कि फिफ्टी किस किस के टेबल में आता है भाई, एक दो पाँच, ठीक है। फिर उसके बाद सीधा आता है मेरा दस और पच्चीस के में आता है, और उसके बाद मेरा पचास के में आता है, ठीक है। उसके अलावा किसी के में नहीं आता है। ये मेरे पचास के factors हो गए, एक दो पाँच दस पच्चीस पचास। अब इधर देखो फटाफट है, पच्चीस भी है और पचास और कुछ नहीं है और बीस है, ठीक है। तो खाली इकलौता किससे मैच हो पा रहा है, तो ये मेरा पच्चीस से मैच हो पा रहा है, ये मेरे इधर मैच हो गया। अब इकलौता बचा बीस, ये इससे हो जाएगा कि भाई factor ऑफ बीस, factor ऑफ बीस कि भाई मेरे ये जो मेरा बीस है ना, ये बीस factor ऑफ ट्वेंटी, मतलब मेरा जो ट्वेंटी है ना किस किस की टेबल में आता है, तो अपने टेबल में तो आएगा ही आएगा, अपनी टेबल में तो आएगा ही आएगा, तो इसलिए बीस से मैच हो गया। तो ये बनता है इसका फाइनल आंसर, फाइनल आंसर। तो भाई जिन बच्चों को आता था उन्होंने होपफुली चेक कर लिया होगा, ठीक है। तो ये आपका यहाँ पे multiple और factors का CONCEPT यूज होगा, तब जाके ये आप कॉलम्स को आप मैच कर पाएंगे। तो होपफुली आपको समझ में आ गया होगा, और अगर कहीं पे कोई डाउट रह गया हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा, नेक्स्ट वाली वीडियो में हम कवर अप कर लेंगे। और अगर आपको समझ में आ गया हो तो थम्स अप, ओके, पीने वाली नहीं, लाइक वाली, ठीक है। लाइक कर देना वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और let me know in the comment section अगर आपको जिस भी, जिस भी टॉपिक के बारे में वीडियो चाहिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye and thank you so much for watching.